मैं नसरीन नहीं हूँ, अल्लाह की कसम मैं नसरीन नहीं हूँ।
मैं अमिताभ बच्चन हूँ, आप देख रहे हैं केबीसी।
मैं छोटा सा बेबी हूँ, छोटा छोटा बेबी हूँ।
मुझे बताओ मुझे क्या करना है, मुझे किसको खाना है?
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Bol Chaal के एक और एपिसोड में आप सबको खुश आमदीद कहते हैं। उम्मीद करते हैं कि आप खैरियत से होंगे। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फ़ौरन से कर लीजिए और बेल आइकन को लाजमी दबाएं ताकि मेरी वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। थोड़े से हैरान और परेशान हुए होंगे, ये यकदम मेरी आवाज़ को क्या हो गया है। देर नहीं करते, शुरू करते हैं। ये है जी maonocaster का C2 neo, एक बिल्कुल ब्रांड न्यू ऑडियो इंटरफेस, हम कहें कंसोल मिक्सर कहें तो गलत नहीं होगा। एक छोटे से ऑडियो इंटरफेस के अंदर क्या-क्या खूबियां हैं वो देखने से पहले हम इसकी करते हैं अनबॉक्सिंग। ऐसे ही हम इसका बॉक्स ओपन करते हैं तो इसके अंदर से एक अदद जो है वो इसका यूज़र मैनुअल निकलता है और यहाँ पर कुछ इंस्ट्रक्शंस का कार्ड भी आपको जो है वो देखने को मिलेगा। ये दो चीज़ें बड़ी इंपॉर्टेंट होती हैं, आप इनको पढ़ लेंगे तो सारे फीचर्स सही मायनों में आप इस्तेमाल करना सीख जाएंगे। उसके बाद जी आपको एक अदद मिलती है जी T R R S to T R R S cable, यानी आप डायरेक्टली अपने मोबाइल के साथ भी इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। बहुत सारे और तरीके भी हैं मोबाइल के साथ इस्तेमाल करने के, उन पर भी हम बात करेंगे, लेकिन उससे पहले साथ में एक U S B A to type C cable आती है और हमें इसके अंदर मिलता है ये ऑडियो इंटरफेस। जी हाँ, अगर मैं इस ऑडियो इंटरफेस के ज़रा फीचर्स की बात करूं तो इसके अंदर एक आप एक्सएलआर माइक्रोफोन को लगा सकते हैं, साथ में आप लाइन इन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, यानी सिर्फ और सिर्फ आप एक्सएलआर केबल नहीं, साथ में लाइन इन केबल का भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। फिर T R R S to T R R S cable भी आप यहाँ से ले सकते हैं, आ, वो भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके साथ आपको हेडफोन का आ, ये जैक भी मिल जाएगा, जहां पर आप हेडफोन लगाकर डायरेक्टली मॉनिटर कर सकेंगे। फिर आपको एक अदद इसके चार्जर लगाने की यहाँ पर फैसिलिटी जो है वो देखने को मिलेगी और साथ साथ में आप कंप्यूटर या स्मार्टफोन यानी टाइप सी केबल का इस्तेमाल करते हुए आप डायरेक्टली किसी भी स्मार्टफोन के साथ भी इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। ये सबसे इसका बड़ा और यूनिक फीचर होने वाला है। इसके मज़ीद फीचर्स जो हैं या इसके जो ऊपर बटन मौजूद हैं वो बहुत ही सॉफ्ट सॉफ्ट से बटन हैं।
अगर मैं इसका ये जो दरमियान में बहुत बड़ा एक बटन यहाँ पर मौजूद है, इतना स्मूथली जो है ये वर्कआउट करता है और ये किस मकसद के लिए होता है वो देखने से पहले जो है वो थोड़ी सी फील लेते हैं इसकी। लें जनाब, अब मैं अपने जो है वो प्रॉपर सेटअप के साथ आ चुका हूँ। अभी नहीं बल्कि शुरू से लेकर अब तक जितनी भी आप आवाज़ सुन रहे हैं वो सुन रहे हैं maono P D two hundred X, जिसको मैंने एक्स एल आर केबल के साथ इस ऑडियो इंटरफेस के साथ जो है वो प्लग इन किया हुआ है। मेरे सामने यहाँ पर मौजूद है ये maonocaster, जो कि बहुत ही एक यूनिक प्रोडक्ट जो है वो आपको जो है वो नज़र आ रही होगी। अच्छा, इसकी एक और यूनिक फीचर जो है वो आपको यहाँ पर अगर मैं दिखाऊं तो इसका ये बैटरी का जो निशान है, यानी कि आप कहीं पर भी आउटडोर भी इसको ले जाकर पॉडकास्टिंग कर सकते हैं, आपको कोई मसला नहीं होने वाला। ये चार्ज एक दफ़ा हो जाए तो सात से आठ घंटे जो है वो बैटरी बैकअप देता है, यानी आप मोबाइल फ़ोन के साथ लगाएं, कहीं पर भी आउटडोर बैठ के जो है वो अपनी वीडियोस आप रिकॉर्ड कर सकते हैं, या आपने लाइव जाना हो आप जा सकते हैं। दूसरा बड़ा अहम फीचर जो है वो इसके अंदर ब्लूटूथ की ऑप्शन भी मौजूद है। ये देखें, अभी कनेक्टेड नहीं है तो ये ब्लिंक होता हुआ आपको जो है वो दिखाई दे रहा होगा। ये सबसे अच्छी और मज़ेदार जो है वो इसके अंदर ऑप्शन मौजूद है कि ब्लूटूथ के ज़रिए आपके मोबाइल के साथ, आपके कंप्यूटर लैपटॉप के साथ भी ये अटैच हो सकता है। उसके बाद जी यहाँ पर अड़तालीस फैंटम पावर की भी जो है वो सहूलत मौजूद है, यानी आप डायनेमिक माइक्रोफोन तो इसके साथ इस्तेमाल कर सकते हैं, साथ साथ में जो है वो आप कंडेंसर माइक्रोफोन भी इसके साथ इस्तेमाल कर सकते हैं, यानी वो माइक्रोफोन जिनको चाहिए होती है अड़तालीस फैंटम पावर, वो भी आप जो है वो अड़तालीस वोल्ट का जो फैंटम पावर होता है जिन माइक्रोफोन को ज़रूरत होती है, आप वो भी इस्तेमाल कर सकते हैं, कोई मसला नहीं होने वाला। अच्छा जी, यहाँ पर माइक्रोफोन गेन है, माइक्रोफोन के वॉल्यूम को आपने कितना कम या ज़्यादा करना है वो आप यहाँ से कर सकते हैं। मैं थोड़ा सा आपको यहाँ से बढ़ा के दिखाऊंगा। वो देखें जी, रेड रेड आना शुरू हो गई, यानी मेरी आवाज़ ब्लास्ट की तरफ जा रही है। मैं वापस इसको लेकर आऊँगा अपनी पोजीशन के ऊपर। यहाँ पर जो इंडिकेशन आपको जो है वो दिखाई दे रही है, ये माइक्रोफोन के लेवल्स की जो है वो इंडिकेशन है, यानी इस वक्त जो मेरे लेवल्स हैं वो किस तरीके से आ रहे हैं, और ये आउटपुट के लेवल्स हैं, यानी कि अगर मुझे बाहर ऑक्स केबल के साथ अपनी आउटपुट देनी है या कंप्यूटर के अंदर जो है वो रिकॉर्ड करनी है, तो वो आउटपुट जो लेवल है ना वो यहाँ से जो है वो आपको देखने को मिलेगा। अच्छा, मैं इसके साथ जो है वो इसको कम या ज़्यादा कर सकता हूँ। ये देखें जी, मेरी अभी भी आपको आवाज़ थोड़ी सी ज़्यादा सुनाई दी होगी। मैं वापस इसको इसकी अपनी पोजीशन के ऊपर जो है वो ले आता हूँ और परफेक्टली जो है वो अब रिकॉर्डिंग दोबारा से होती हुई दिखाई दे रही है। बहुत स्मूथ बटन है।
अच्छा, अब ऑक्स केबल जो है वो अगर आप इस्तेमाल कर रहे हैं, एक सिंपल ऑक्स केबल भी आप लगा सकते हैं, T R R S to T R R S cable लगा के भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। उसका जो वॉल्यूम होगा ना वो ये जो है वो बटन मौजूद है, यानी इसके ज़रिए जो है वो आप इसको कम या ज़्यादा जो है वो कर सकते हैं। मैं अपने दूसरे हाथ का जो है वो इस्तेमाल करता हूँ यहाँ पर ताकि आपको एग्जैक्टली नज़र आए। ये ज़्यादा हो जाएगा, इस साइड पे जो है वो कम हो जाएगा। अच्छा जी, उसके बाद जो टिकटॉकर्स हैं उनकी तो यहाँ पर ज़िंदगी बनने वाली है, या फिर यूँ कह लीजिए कि जो सिंगर्स हैं या tiktok पर वो आते हैं, tiktok live करते हैं, तो वो क्या-क्या फीचर्स हैं। यहाँ पर रिवर्ब का एक ऑप्शन है। जैसे ही मैं रिवर्ब के ऑप्शन को यहाँ से जो है वो प्रेस करूँगा तो आप देखिएगा ये मेरी ओरिजिनल आवाज़ है, ये मेरी ओरिजिनल आवाज़ है। मैं यहाँ से अगर मैं प्रेस करता हूँ दोबारा से तो कैरियोकी जो है वो, यानी कि अगर मुझे सिंगिंग करनी है, बहुत बुरा सिंगर हूँ मैं, आ, कोई गाना भी जहन में नहीं आ रहा कि जो है वो गाया जाए, आ, लेकिन आप मेरी आवाज़ सुन सकते हैं। वो सुरूर, मेरा गाना बहुत बुरा है। <laughs> तो ये कैरियोकी वाला जो है वो रिवर्ब इफेक्ट है। और देखते हैं कौन-कौन से हैं। ये चर्च वाला जो है वो, यानी एक बहुत बड़ी बिल्डिंग है, उसके अंदर आपकी आवाज़ जो है वो रिवर्ब हो रही है। ये पोइट्री के जो शौकीन हजरात होते हैं ना, जो पोइट्री करना बहुत ज़्यादा पसंद कर रहे होते हैं, उनके लिए बहुत बेस्ट है जी। ये एक बहुत बड़ा जो है वो हॉल है, आ, उसके अंदर जो है वो आपकी आवाज़ जैसे वर्कआउट करती है, ये वो वाला इफ़ेक्ट जो है वो आपको सुनने को मिल रहा होगा। नेक्स्ट की तरफ हम आते हैं। ये पता नहीं कौन सा इसने बोला था, लेकिन बहरहाल ये भी रिवर्ब एक है। नेक्स्ट देखते हैं जी हम, नेक्स्ट की तरफ हम आ चुके हैं और ये समथिंग एल्स है। बहुत सारे रिवर्ब इफेक्ट्स हैं इसके अंदर मौजूद। ये अब दोबारा से जो है वो मेरी ओरिजिनल आवाज़ आपको सुनाई दे रही होगी, है ना? मज़े की है ना? अच्छा जी, उसके बाद जी ये जो साइड चेन वाला बटन है ना, ये बहुत ज़बरदस्त बटन है। मैंने अभी इसको जो है वो आ, हटा दिया है। अभी मैं यहाँ पर एक काम करने वाला हूँ, और वो काम क्या करने वाला हूँ, मैं यहाँ से एक म्यूज़िक प्ले करूँगा और फिर मैं इस बटन को दबाऊँगा। आप देखिएगा कि क्या जादू होने वाला है। अभी मैं एक म्यूज़िक प्ले करता हूँ, सुनिएगा ज़रा। जी हाँ, अब देखिए मैं बात कर रहा हूँ, पीछे पीछे म्यूज़िक चल रहा है और आपको अच्छे से मेरी आवाज़ नहीं आ रही होगी। मैं जैसे ही इस बटन को प्रेस करूँगा तो जादू देखिएगा आप। वन टू थ्री। अब मैं जब भी बात करूँगा तो ये म्यूज़िक स्लो डाउन हो जाएगा, और जैसे ही मैं चुप होऊंगा आपने गौर करना है म्यूज़िक आहिस्ता से ऊपर आ जाएगा।
अब भी उसके
वाओ, यानी कि अब जो मैं tiktok live की बात कर रहा था ना, बहुत सारे लोग ऐसे बैठ के जो है वो पोइट्री कर रहे होते हैं। आप ये देखें कि मेरे दोनों हाथ यहाँ पर मौजूद हैं, मैं कुछ भी नहीं कर रहा, दोनों हाथ,
मौसम खुशबू घर
और गाना ऊपर आ गया, फिर फिर जो है वो मैं बोल रहा हूँ,
दिल का
फिर आवाज़ नीचे चली गई। अच्छा, एक फंक्शन इसका और है, अब ये एक्चुअली गाना चलता हुआ आपको पीछे सुनाई दे रहा है। अगर मैं इसी बटन को थोड़ा सा लॉन्ग प्रेस करूँगा तो गाने के वोकल्स दब जाएंगे और म्यूज़िक जो है वो सिर्फ हाईलाइट होगा। हम थोड़ा सा इसको लॉन्ग प्रेस करके देखते हैं। अब जो है वो सिर्फ और सिर्फ आपको म्यूज़िक सुनाई देगा। देखिएगा, गौर कीजिएगा। वाओ, यानी वोकल्स जो है वो ख़त्म हो गए और जो है वो आ, सिर्फ और सिर्फ जो है वो आपको सुनाई दे रहा था म्यूज़िक। लेकिन मुझे म्यूज़िक और वोकल दोनों अच्छे लगते हैं तो मैं इसको ऐसे ही चलने दूंगा। अब हम इसको ख़त्म करते हैं जी।
बादल छाने।
अब हम गाने को जो है वो बंद कर देते हैं। तो यहाँ तक जो है वो काफ़ी है, आपको समझ में आ गया। डायरेक्ट मॉनिटर जो है वो किस फंक्शन के लिए है, ये जो मैंने हेडफोन पहने हुए हैं, आपको एक्चुअली में आपकी आवाज़ जो है वो सुनाई देनी चाहिए कि वो किस तरह की आ रही है, तभी आप मॉनिटर कर सकेंगे, तभी आप सिंगिंग कर सकेंगे, रिवर्ब लगा के अपनी आवाज़ को जो है वो फील कर सकेंगे, साथ साथ में जो है वो आप आ, कोई भी गाना पीछे चलाकर पोइट्री कर सकेंगे। अच्छा जी, यहाँ पर जो है वो आगे पिच प्रीसेट का जो है वो बटन मौजूद है, जो अभी थोड़ी देर पहले आपने शुरू में जो आवाज़ें सुनी थी वो मैंने यहाँ से जो है वो इसको वो की थी। ये देखिएगा जी, ये डिफ़ॉल्ट है। और अब हम आते हैं जी फीमेल।
अब मैं जो भी बोलूँगा वो फीमेल आवाज़ की तरह जो है वो आपको फील होगा, यानी नसरीन आपको यूं महसूस होगा जैसे नसरीन बात कर रही है, लेकिन मैं नसरीन नहीं हूँ, अल्लाह की कसम मैं नसरीन नहीं हूँ।
अब जो है वो भारी भरकम मेल की आवाज़ है। मैं अमिताभ बच्चन हूँ। जी हाँ, मैं अमिताभ बच्चन हूँ। आप देख रहे हैं केबीसी। <laughs>
उस उस
के बाद जी मैं छोटा सा बेबी हूँ, छोटा छोटा बेबी हूँ, मामा मामा कहाँ है कहाँ है।
और अब मैं रोबोट बन गया हूँ। मुझे बताओ मुझे क्या करना है, मुझे किसको खाना है?
और अब मेरी।
आवाज़ जो है वो नॉर्मल हो गई है रोबोट से। तो आप रियल टाइम पे यहाँ पर अपनी आवाज़ भी जो है वो चेंज कर सकते हैं। अच्छा जी, उसके साथ जी नॉइज़ रिडक्शन का ऑप्शन है। चूँकि मेरे पास यहाँ पर कोई इतना शोर है नहीं जो मैं आपको इसको इस्तेमाल करके दिखाऊं कि आपको रियल टाइम फ़र्क आएगा, लेकिन टू स्टेप में ये नॉइज़ रिड्यूस करता है, एक एवरेज और एक अगर बहुत ज़्यादा पीछे शोर हो तो ये उसको जो है वो रिड्यूस करता है। हम देख लेते हैं, चेक कर लेते हैं जी। नॉइज़ कैंसिलेशन लो वाले ऑप्शन के अंदर जो है वो मैं अब आ चुका हूँ, मेरी आवाज़ है इसके अंदर ऑलरेडी, वैसे नॉइज़ तो आ ही नहीं रहा, लेकिन फिर भी हमने इसको ऑन करके देखा है जी। जब मैं इसको प्रेस करूँगा तो बहुत ज़्यादा हाई जो है वो किस्म की नॉइज़ जो है वो रिडक्शन होना शुरू हो जाएगी। आपको थोड़ा थोड़ा सा फील होगा कि जैसे ही मैं बोलना बंद करूँगा तो आखिर से कुछ लफ्ज़ जो है वो कट रहे होंगे, क्योंकि जो नॉइज़ गेटवे है वो बहुत ज़्यादा बढ़ा दिया जाता है। यहाँ पर हम दोबारा से नेचुरल की तरफ जो है वो अब हम आ जाते हैं, तो आपको अच्छे से अंदाज़ा हो चुका होगा कि ये नेचुरल आवाज़ आना शुरू होगी। अच्छा, अब ये जो है ना ए बी सी, ये साउंड पैड है, इनको आप इस्तेमाल कर सकते हैं। किस तरीके से जी? यहाँ पर आप अपने डिफ़ॉल्ट कोई जिंगल आपने बनाया हुआ है वो आप रखना चाहें, वाओ, क्लैपिंग या कुछ भी इस तरह के साउंड इफ़ेक्ट्स। मैं फिर यही आपको एंड पे जाके जो है वो ये बात कहूँगा कि जो tiktok पे लाइव कर रहे होते हैं ना, उन्होंने ये सारा चीज़ें जो है वो अपने सामने सेट की हुई होती हैं, आपको अंदाज़ा ही नहीं हो रहा होता, और उनके हाथ बिल्कुल ऐसे होते हैं और वो आपसे बातचीत कर रहे होते हैं, सिंगल सिर्फ बटन प्रेस करते हैं और आप बड़े इम्प्रेस हो जाते हैं। तो ये tiktok पे लाइव आने के लिए तो बेस्ट है। बाकी पॉडकास्टिंग के लिए भी आप इसको यूटिलाइज़ कर सकते हैं। खुद से लाइव जाना चाहें तो भी आप जो है वो लाइव जा सकते हैं। मोबाइल फ़ोन के साथ आप इसको लगाना चाहें तो आप इसको मोबाइल फ़ोन के साथ भी लगा सकते हैं। तो टेंशन लेने का नहीं भैया, टेंशन देने का। तो मोबाइल फ़ोन के साथ भी जो है वो आप इसको इजीली टाइप सी के साथ भी लगा सकते हैं और T R R S to T R R S cable के साथ भी आप इसको लगा सकते हैं। ये जो आखिरी में बटन बचा है इसकी थोड़ा सा मैं यहाँ से इस हाथ से जो है वो आ, ये मेरे हेडफोन के अंदर जो वॉल्यूम आ रहा है ना, ये उसका बटन है। मैं बिल्कुल बंद कर दूंगा तो बंद हो जाएगा, बिल्कुल ऊपर लेकर जाऊंगा तो यहाँ पर जो है ना ये अब प्रॉपरली मेरे कानों में मेरी आवाज़ आ रही है। ये था जी maono का maonocaster C2 neo, जिसकी हमने की अनबॉक्सिंग, जिसके हमने देखे फीचर्स और प्रैक्टिकली इसका रिजल्ट भी हमने देख लिया maono P D two hundred X के साथ एक्सएलआर केबल लगाते हुए हमने ये सारी रिकॉर्डिंग की है। तो ख़रीदना चाहते हैं, नीचे डिस्क्रिप्शन बार में जी लिंक मौजूद है, वहाँ पर जाएं और इसको परचेज़ कर लें। हाँ, अगर आप इसको न्यू ईयर तक जो है वो परचेज़ करते हैं, यानी नए साल की पहली तारीख तक, तो आपको मेरी तरफ से दो हज़ार रुपये का वाउचर भी जो है वो मिलने वाला है। नीचे Coupon Code भी मौजूद है, जहाँ पर डिस्क्रिप्शन बाहर में जो है वो इसका परचेजिंग लिंक है ना, वहीं पर Coupon Code भी मौजूद है। उस Coupon Code को आपने डालना है और आप दो हज़ार रुपये का डिस्काउंट इस प्रोडक्ट के ऊपर आप हासिल कर सकते हैं। पहले आए पहले हासिल करें कि बुनियाद के ऊपर बड़ा लिमिटेड सा स्टॉक है, सो देर नहीं करें, जल्दी से आएं, जल्दी से परचेज कर लें। इंशाल्लाह किसी और वीडियो में होगी आपसे मुलाकात। अपना रखिएगा ढेर सारा ख्याल, मुझे दीजिए इजाज़त, टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।